पंचायती राज विभाग के अधिकारियों के संग बैठक हुई है। बता दें कि कांग्रेस विधायक व सीएलपी उपनेता आफताब अहमद ने लोक निर्माण विभाग रेस्ट हाउस नूंह में पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा है कि पंचायती राज विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की है, जो पंचायत राज के विकास कार्य हैं और विधायक आदर्श योजना है। मुख्यमंत्री हरियाणा के द्वारा पाँच करोड़ के विकास कार्य विधायकों के करने की घोषणा की थी। उनकी प्रोग्रेस को लेकर बातचीत की गई है, किस तरह उन योजनाओं पर काम चल रहा था। उन्होंने कहा है कि बड़ा दुख होता है कि चार साल से ज़्यादा समय हो चुका है, कार्य की सूची अधिकारी कर्मचारियों को दी जा चुकी है, कार्य स्वीकृत हो चुके हैं, वह कार्य अभी तक भी अमल में नहीं लाए गए। विधायक का कहना है कि बार बार टेंडर लगे या न लगे, अड़चन व बहाना लेकर मामले को टरका दिया जाता है। विभाग की बड़ी लापरवाही है, अधिकारियों की भी बड़ी लापरवाही है। जनता चुने हुए प्रतिनिधियों से उम्मीद करती है कि हम अपने सीमित साधनों से हम विपक्ष में हैं, उनके कार्य ज़्यादा से ज़्यादा हों, लेकिन अगर कार्य शुरू न हों और अधूरे कार्य पड़े हों तो उन पर कोई कार्रवाई ना हो तो एक निराशा आना स्वाभाविक है। कांग्रेस नेता आफताब अहमद ने कहा कि इससे गाँव का विकास बाधित होता है। बार बार बैठक होने के बावजूद भी अभी तो उनके पास बहाना आचार संहिता का था, लेकिन अब आचार संहिता पूरी तरीके से हट चुकी है।
आज जो है पंचायती राज महकमे की जो है अधिकारियों से जो उनके कार्य, चाहे वो हमारी विधायक आदर्श योजना नीति की बात है, चाहे हमारी पाँच करोड़ की जो मुख्यमंत्री ने अनाउंसमेंट करी थी कि डेवलपमेंट वर्क्स के जो काम होंगे, उनकी प्रोग्रेस के लिए और उनका किस तरीके से वो उस पर कार्य चल रहा है। बड़ा खेद होता है इस बात को कहते हुए, चार साल से ज़्यादा का समय हो चुका है। कार्यों की सूची दिए हुए, उनकी सैंक्शन होके वो कार्य अभी तक जो है हुए नहीं हैं, अमल में नहीं लाए गए हैं। कहीं बार बार टेंडर लगते हैं, जब नहीं आते किसी चीज़ कोई ना कोई अड़चन लेके, कोई ना कोई बहाना लेके वो नहीं होते। मैं समझता हूँ कि ये महकमे की बहुत बड़ी लापरवाही है और अधिकारियों की भी बहुत बड़ी लापरवाही है कि जनता हमसे उम्मीद करती है कि हम अपने सीमित साधनों में, क्योंकि हम विपक्ष में हैं और उसके कार्यों को होए और उसमें भी जब देखते हैं कि वो कार्य शुरू ही नहीं हुए, अधूरे पड़े हैं या उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, तो एक निराशा जो है वो जो करवाने वाले हैं उनमें भी आती है, जिनके कार्य होते हैं उनकी भी आती है और गाँव में जो विकास है वो भी बाधित होता है। मैं समझता हूँ कि बार बार बैठकें होने के बावजूद भी अभी तो इनके पास बहाना था आचार संहिता का, लेकिन मैं समझता हूँ अब वो नहीं है। तो हमने आज इनसे भी करी है और अगले हफ्ते हम चंडीगढ़ में भी इस बात को उच्च अधिकारियों से करेंगे कि आखिर क्या वजह है कि चार चार साल के बाद भी जो है विकास कार्य नहीं होते और गांव को, लोगों को अपने विकास कार्यों में ये बाधाएं आती हैं, इनको दूर करें और जल्द से जल्द इनके कामों को शुरू करें। और हम समझते हैं कि यही एक आज की मीटिंग का हमारा उद्देश्य था कि लोगों को विकास की उनकी जो बुनियादी ज़रूरतें हैं उनके तक जो हमने और दे रखी हैं, जो सरकार ने मांग भी रखी है, वो क्यों नहीं पूरी हो रही। तो इसीलिए आज ये बैठक विशेष तौर पे बुलाई गई। नहीं, भरोसा नहीं, पर हमें तो यह है, हम तो गंभीर हैं, हम तो हर दो तीन महीने चार महीने बाद करते हैं, जब जाके कुछ कुछ लगता है कि कुछ कुछ कार्य हो या नहीं हो। मैं तो आपको पूरी वो बताइए कि इतना समय होने के बाद, और यही नहीं यहाँ की बात है, विधानसभा में भी इस बात को बार बार उठाने के बाद, और यही नहीं हम कांग्रेस के विधायक, इवन रूलिंग पार्टी के विधायक भी कहते हैं, और यही सरकार का जो ये जो इसमें ढीलापन है ना, ये मैं समझता हूँ यही कारण है कि जो विकास कार्य पूरे नहीं हो। और अधिकारियों के खास तौर पे इसमें जिम्मेवारी बनती है कि बार बार उन चीज़ों को, उन्हीं बातों को कहना, उनको बिंदुओं पे बार बार मीटिंग करना, बार बार करना, और उसके बावजूद भी नहीं होना, और कागजों में उलझा के रखना, फाइलों को उलझा के रखना, इस चीज़ में लोगों का विकास जो है वो बाधित हो रहा है। और यही हम समझते हैं कि इस सरकार की एक बहुत बड़ी फेलियर है, बहुत बड़ी एक इस सरकार की कमजोरी है कि जो कार्य हो जाने चाहिए थे वो कार्य भी लंबित पड़ते हैं। और ये हमारे कार्य क्या करेंगे, मुख्यमंत्री की अपनी योजना जो है विशेष करके नूंह जिले में वो ही नहीं पूरी हो रही है, किसी चीज को क्या पूरा करेंगे। उनको आखिर में करके नॉन फिजिबल करके उनको कर देते हैं कि ये हो ही नहीं सकती किसी चीज को, क्योंकि कार्य करने की क्षमता जो मैं मानता हूँ सरकार में नहीं है या अधिकारी उनको करना नहीं चाहते। कहीं ना कहीं जो है सरकार की बहुत बड़ी विफलता है और उस बात को हम बार-बार उठाते भी हैं, उजागर भी करते हैं, लेकिन सरकार को सच्ची बात और जो वैसी बात इनकी कमी की बात होती है वो इनको बुरी लगती है, आलोचना बुरी लगती है, लेकिन वास्तविक स्थिति यही है।